CLASS 10TH की EXERCISE 1.1 का क्वेश्चन नंबर 1 है, use Euclid's division algorithm to find the HCF। Question number 1 के अंदर हमें एचसीएफ निकालना है यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम का यूज़ करके। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंदर हमें 3 पार्ट्स गिवन है, जिसके प-, जिसका हम फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट हम सॉल्व कर चुके हैं और अब हमें थर्ड पार्ट सॉल्व करना है। तो थर्ड पार्ट हमें गिवन है 867 एंड 255। इसे भी हम बाय यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम से सॉल्व करेंगे। और यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम हमारी होती है A equals to B Q plus R. Euclid division algorithm क्या होती है हमने आपको पार्ट फर्स्ट के अंदर समझा दिया है। तो अब हम पार्ट थर्ड लेंगे, 867 एंड 255। जो हमारा ग्रेटर पार्ट है उसे हम डिविडेंड मान लेंगे, जो हमारा स्मॉलर पार्ट है उसे हम डिवाइज़र मान लेंगे। अब 255 का टेबल हम 3 टाइम चलाएंगे तो ये आएगा हमारा 7 6 5, 7 में से 5 गया, 2 बचा, 6 में 6 गया, 0 बचा, और 8 में से 7 गया तो 1 बचा। अब हमारा जो रिमाइंडर 102 आया है इसे हम डिवाइज़र मान लेंगे और जो हमारा डिवाइज़र 255 था उसे हम डिविडेंड मान लेंगे, 255 इक्वल्स, तो हम 102 का टेबल चलाएंगे, ये चलेगा 2 टाइम और ये आएगा हमारा 204। तो 5 में से 4 गया, 1 बचा, 5 में से 0 गए, 5 बचा, और 2 में से 2 गया, 0 बचा। और अब यहाँ पर हम 102 को डिविडेंड मान लेंगे और जो हमारे रिमाइंडर 51 है उसे हम डिवाइज़र मान लेंगे। तो 51 2 जा होते हैं हमारे 102, तो 102 में से 102 गए तो 0 बचेगा। और अब इस सारे फॉर्मेट को हम यू-, यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम के फॉर्मेट में उतारेंगे, जो हमारा होता है A equals to B Q plus R. तो 861 है हमारा यहाँ पर, 867 equals to 255 multiply 3 plus 102। इस फॉर्मेट से उतारेंगे 255 equals to 102 multiply 2 plus 51। 102 ले लेंगे अब यहाँ से हम, equals to 51 multiply 2 plus 0। तो अब इसके अंदर हम देखेंगे हमारा एचसीएफ क्या होगा। तो हमने लास्ट क्वेश्चन में ये बताया था जो भी डिवाइज़र हमारा डिविडेंड को इक्वल्स, अ, पूरा पूरा कट करता है और हमारा रिमाइंडर 0 आता है वही हमारा एचसीएफ होता है। तो 51 एक ऐसा डिवाइज़र है हमारा इन नंबर्स के अंदर जो हमारे 102 को पूरा पूरा डिवाइड करता है, तो यही हमारा डिविडेंड, यही हमारा एचसीएफ होगा। Hence H C F of eight six seven and two hundred fifty five is fifty one. यही हमें सॉल्व करना था। Thank you.